आखर क्या हुआ जब लोकडाउन के दौरान इंडोनेशिया के इस मंदिर के दौार खोले गए दोस्तों ये कहानी है इंडोनेशिया की जहां कोरोना काल के समय खोले गए भगवान शिव के एक पराचीन मंदिर के दौार इसके बाद जो हुआ वो देखकर आपके कान खड़े के खड़े ही रह जाएंगे जब ये खबर इंडोनेशिया के प्रशासन तक पहुंची तो सब लोग भगवान के इस चमतकार को देखकर हैरान ही रह गए थे हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल प्रभू दर्शन में ये सची घटना हमें भेजी है उत्तर प्रदेश के कानपूर में रहने वाले दिनेश जी ने दिनेश जी जो कि भगवान शिफ के एक बहुत ही अनन्य भक्त हैं और भगवान शिफ के प्रतीन का प्रेम काफी ज्यादा है वो हर सुमवार भगवान शिफ के मंदर जाकर भगवान शिफ का जलाबी शेक करते हैं दिनेश जी एक बड़े बिजनसमेन है और उनकी कानपुर में ही एक बहुत ही बड़ी कमपनी है जहां उनके अंडर बहुत सारे करमचारी काम करते हैं उनका यह कारोबार बहुत ही ज्यादा प्रगती कर रहा था और वो अपने करमचारीों का भी बहुत सम्मान कर दे थे जिस इस दोरान कुछ ऐसा हुआ जिसे देखकर सिर्फ वही नहीं बलकि आसपास के सभी लोग हैरान हो गए थे। इस देशों तक भी पहुश्ट लगा था। धीरे इन देशों की सूची में इंडोनेशिया भी जुड़ गया। जिस कारण भारत ही नहीं बलकि इंडोनेशिया सरकार ने भी परिस्थितियों को देखते हुए लोगडाउन की घोश ना कर दी। जिस कारण उन्हें कई दिनों से वो अभी खुला नहीं था और बंध ही था। मैं भी लोगडाउन खत्म होने का इंतजार कर रहा था। ताकि भगवान शिफ के इस भव्य और प्राचीन मंदिर में स्थित भगवान शिफ की इस मूर्ती का दर्शन कर पाऊं। करीब 20 दिन बात जब लोगडाउन के साथ साथ मंदिर के द्वार खुले तो कुछ ऐसा चमतकार हुआ जिसे देखकर पंडी जी भी हैरान हो गए थे। मेरे पास बस यही मौका था जब मैं भगवान शिफ के दर्शन करने के लिए मंदिर में जा सकता था। उसी दिन सुबह साड़े पाच बजे मैं मंदिर में ज़्यादा डर गए और मंदिर से बाहर की ओर आने लगे। इतना ही समय पर अचाला कि वो मंदिर के उस गर्वग्रह से रहसमें तरीके से अद्रिश्य हो जाता है जिसके बाद वो शेशनाग किसी भी व्यक्ति को नहीं दिखाई देता। लोगों ने उस शेशनाग को काफ इसको सब्सक्राइब कर लीजे और उस बेल आइकन को दबा कर हमारे नोटिफिकेशन्स ओन कर लीजे। अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो इसको अपने रिलेटिवस में अपने दोस्तों में सब में शेयर करिए और सब को बताए ये चमतकार के बारे में और अगर इसको लाइक कर लीजे धन्यवाद